Hey what's up guys, Abhishek here. So finally it's time. Finally Xiaomi ने अपने कुछ डिवाइसेस के अंदर clean master को रिमूव कर दिया है और आज के इस वीडियो में उसी के बारे में यहाँ पर बात करने वाला हूँ। अभी गाइस आपको पता होगा ऑलरेडी यहाँ पर काफ़ी बड़ा यहाँ पर कंट्रोवर्सी चल रही है और प्राइवेसी इशूज चल रहे हैं Xiaomi के, Realme के फ़ोन्स में, इवन Oppo के cheetah mobile का clean master प्री इंस्टॉल्ड आता है और वो बैंड एप्लीकेशन के अंदर आता था जो गवर्नमेंट ने 59 चाइनीज़ ऐप्स को बैन किया था और काफ़ी टाइम से clean master यहाँ पर प्राइवेसी इशूज़ के अंदर आता गया है और प्ले स्टोर में भी आपको नहीं मिलता है। तो भाई फाइनली मैं आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो Note seven Pro, Note eight, Note nine, Note nine Pro Max and even K twenty Pro मेरे पास है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ सारी सिचुएशन, यहाँ पे बताता हूँ किन किन फ़ोन्स में रिमूव हुआ है और किस किस में अपडेट के थ्रू हुआ है और किस में नहीं हुआ है। But उससे पहले गाइस अगर आपको ये वीडियो पसंद आ जाता है तो प्लीज़ यार इस वीडियो को लाइक कर देना और इस वीडियो को यार शेयर कर देना, क्योंकि अभी किसी को इन्फॉर्मेशन नहीं पता है। और आप मेरे चैनल को Subscribe कर सकते हैं यार लाल बटन को दबा के ऐसी कमाल की टेक वीडियोस के लिए। So guys as you can see ये सारी फ़ोन्स मैंने सीधा कर लिए हैं। मैं सबके अंदर यहाँ पर security app को ओपन कर लेता हूँ। So as you can see guys अभी कुछ डिवाइसेस हैं जो यहाँ पे MIUI ग्यारह पे चल रहे हैं, जैसे कि Note seven Pro, Note eight, Note nine और Note nine Pro Max। सिर्फ यहाँ पर के ट्वेंटी प्रो है जो यहाँ पर लेटेस्ट वर्जन पे चल रहा है MIUI twelve के इंडिया वाले। और यहाँ पे मैं आपको क्विकली लेके जाता हूँ क्लीन एयर में सारे ही फ़ोन्स के अंदर। तो यहीं पे वो इंटीग्रेशन हमें देखने के लिए मिलता है clean master का भी, यहाँ पे आप देख सकते हो। जस्ट मैं यहाँ पे सेटिंग्स पे टैप करता हूँ। सो गाइस सबसे पहले यहाँ पर हम बात कर लेते हैं Note seven Pro से। तो Note seven Pro की आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पर कोई भी आपको स्कैन डेफिनेशन देखने के लिए नहीं मिल रही है, जो कि आपको यहाँ पर हमारे के ट्वेंटी प्रो के अंदर अभी देखने के लिए मिल रही है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो एक्सेप्शंस तक आपको दिख रहा है कि prevent selected files from being cleaned up, जिसमें आप ऐप्स को डाल सकते हो। और यहाँ पे आप देख सकते हो के ट्वेंटी प्रो में स्कैन डेफिनेशन यहाँ पर clean master क्लियरली मेंशन है, यानी कि यहाँ पर इंटीग्रेट हमें दिख रहा है ये। अब बाकी के तो यहाँ पर हमें Note seven Pro में देखने के लिए नहीं मिल रहा है। अभी Note seven Pro में गाइज मुझे कल एक अपडेट मिला था eleven point zero point ten point zero वाला, और उसके बाद ये मेरे फ़ोन के अंदर मुझे शो नहीं हो रहा है। उसके बाद हम यहाँ पर Redmi Note 8 की बात करते हैं तो Note 8 में भी सेम सीन है गाइज। आप यहाँ पे देख सकते हो कि एक्सेप्शन वाला फोल्डर दिख रहा है और डेफिनेशन वगैरह यहाँ पर कोई नहीं दिख रही है हमें। और उसके बाद मैं बात करूँ यहाँ पर Note 9 की, तो Note 9 में भी एक सॉफ्टवेयर अपडेट मुझे रिसीव हुआ था, Note 8 में काफ़ी टाइम पहले आया था। और ये देख सकते हो Note 9, और यहाँ पर भी एक्सेप्शंस लिखा हुआ है और कोई यहाँ पर डेफिनेशन नहीं लिखी है। और यहाँ पे आप देख सकते हो Note 9 में भी हमें देखने के लिए नहीं मिल रहा है। Note 9 के अंदर जो सॉफ्टवेयर अपडेट है वो मुझे देखने के लिए मिला था, मैं आपको यहाँ पर क्विकली दिखा देता हूँ। तो देख सकते हो eleven point zero point three point zero का अपडेट आया था और उसके बाद मुझे अपने फ़ोन के अंदर ये नहीं दिख रहा है। और उसके बाद यहाँ पर Note 9 Pro Max भी मेरे पास है, इसके अंदर भी एक अपडेट मुझे देखने के लिए मिला था और इसमें भी देख सकते हो यहाँ पर कोई डेफिनेशन मुझे नहीं दिख रही है। तो यहाँ पर ये हट चुका है और कहीं पे मुझे भी देखने के लिए नहीं मिली है पूरी ऐप के अंदर। अब यहाँ पे मैं बात करता हूँ अगर के ट्वेंटी प्रो की, तो के ट्वेंटी प्रो यार हमारा अभी लेटेस्ट वर्जन पे चल रहा है MIUI twelve के। अभी इसमें काफ़ी टाइम पहले अपडेट आया था, एक महीने से ज़्यादा हो गया होगा। और यहाँ पे हमें देखने के लिए मिल रहा है यार clean master. तो के ट्वेंटी प्रो के अंदर अभी रिमूव नहीं हुआ है। बाकी के मेरे जितने स्मार्टफोन्स मेरे पास हैं यार सब में यहाँ पर रिमूव हो गया है। और कुछ कुछ डिवाइसेस पे पहले मेरे को लगा था यार अपडेट नहीं आया, अपने आप ऑटोमेटिकली हो गया है। और गाइस अगर आपका ये सॉफ्टवेयर अपडेट से नहीं हटता है ना, तो xiaomi में भी आपको सिस्टम ऐप अपडेटर जो है ना, वहाँ पर आपको security app का अपडेट दे के भी हटा सकता है, तो वो आप चेकआउट जरूर कर लेना यार। Xiaomi ने अपने TWITTER हैंडल पे कुछ भी अभी मेंशन नहीं किया है कि हम clean master को यहाँ पे रिमूव कर रहे हैं। अब गाइज मैं इसको हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं बोल सकता हूँ कि यहाँ पर clean master रिमूव हुआ है या फिर सिर्फ इन्फॉर्मेशन यहाँ पे छुपाई जा रही है कि हम clean master यूज़ नहीं कर रहे हैं, तो वो डिटेल में यार पता चल जाएगा आने वाले टाइम में। बट हाँ अभी के लिए यहाँ पर ये शो नहीं हो रहा है। And let's also check the security app permissions. So सारी फ़ोन से मैं एक बार चेक कर लेता हूँ यार, क्योंकि security app है ना यार वो काफ़ी ज़्यादा परमिशंस लेती थी, हमारे डिवाइस की सारी परमिशंस ले लेती थी। तो एक बार वो भी चेक कर लेते हैं ऐप परमिशंस में जाने के बाद सारे डिवाइसेस के अंदर। So as you can see guys, हमारे नोट एट, नोट सेवन प्रो में कोई परमिशन नहीं ली हुई है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा नोट सेवन प्रो में मेरे को कल ही अपडेट मिला था और यहाँ पे सारी ऐप जो है ये पूरी कंप्लीटली वर्क कर रही है, बट स्टिल यहाँ पर कोई ये परमिशन नहीं दिखा रहा है। देख सकते हो यहाँ पे ब्लॉक लिस्ट का फीचर भी मैं ओपन करके आपको दिखा रहा हूँ, कोई परमिशन नहीं मांग रहा है ये। और स्टिल जो ऐप परमिशंस है वो यहाँ पर एक भी परमिशन यहाँ पे नहीं दिखा रहा है। नोट एट में भी सेम सीन है, नोट नाइन में आपको सारी परमिशन देख सकते हो इस तरीके से ग्रांट कर लेता है। और यहाँ पे रिमूव करने का स्टिल नोट नाइन में ऑप्शन नहीं है, तो ये थोड़ा सा मेरे को मिक्स सा लग रहा है। नोट नाइन प्रो मैक्स की बात करें तो देख सकते हो यहाँ पर भी रिमूव करने का ऑप्शन नहीं है आपके पास। तो देख सकते हो यार के ट्वेंटी प्रो में भी कितनी सारी परमिशन ये लिए हुआ है, पर नोट सेवन प्रो और नोट एट में मेरे को ऐसा कुछ दिख नहीं रहा है। बाय the way guys, अगर आप अपने फ़ोन के अंदर security app को डिसेबल करना चाहते हो तो मैं बताता हूँ आपको कैसे करना है। आपको सेटिंग्स के अंदर जाना है, यहाँ पे आपको ऑथोराइजेशन सर्च करना है, ऑथोराइजेशन एंड रिवोकेशन। सो यहाँ पे आपको जाना है एंड यहाँ पे गाइज आपको security app मिलेगा, आपको इसको ऐसे क्लिक करना है एंड रिवोक का ऑप्शन यहाँ पे आएगा। तो देख सकते हो रिवोक का ऑप्शन आ गया है, यहाँ पे लिखा हुआ है after you revoke authorization the app will stop collecting data. कोई भी डेटा आपको कलेक्ट नहीं करेगा और सर्वर से भी सारा डेटा आपका डिलीट हो जाएगा और जो ऐप है वो यहाँ पे अनयूजेबल हो जाएगी। तो यहाँ पे रिवोक आपने यहाँ पर ऐसे क्लिक करना है और यहाँ पे आप देखोगे ये नहीं हुआ है अभी तो, तो दोबारा से मैं ट्राई करता हूँ। सो गाइस एक और बार यहाँ पे मैं रिवोक पे क्लिक कर रहा हूँ और अब गाइज यहाँ पे रिवोक हो गया, देख सकते हो। तो एक बार में नहीं होता तो दो तीन बार ट्राई करना। अब मैं अगर security app का ऐसे ओपन करता हूँ तो ये ओपन तो यहाँ पे हो गया है। तो भाई इस तरीके से वैसे आप ऑफ कर सकते हो, जैसे मैंने आपको यहाँ पे बताया ये ओपन हो गया है, ये आपको परमिशंस नहीं मांग रहा है अब। बट हाँ इस तरीके से आप डिसेबल कर सकते हो। तो ऐसे आप ये डिसेबल कर सकते हो फ़ोन्स के अंदर। पर हाँ यार अच्छी चीज़ है कि ये रिमूव होना स्टार्ट हो गया है। बाकी बात करें यार रियलमी की, तो रियलमी के सीईओ मिस्टर माधव सेठ ने भी अपने TWITTER हैंडल पे बताया था कि हाँ उनके फ़ोन्स के अंदर भी यहाँ पे clean master जो है वो रिमूव कर दिया जाएगा, cheetah mobile वाला अपडेट के थ्रू, जो कि एग्जिस्टिंग रियलमी के स्मार्टफोन्स आपको मिलते हैं, तो उसकी भी आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं। आने वाले टाइम में उसके ऊपर भी मैं एक वीडियो बना के आपको बता दूंगा। बाकी अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर कर दो यार इस वीडियो को सारे दोस्तों को इन्फॉर्मेशन देने के लिए। सो गाइस, आपको ये न्यूज़ कैसी लगी वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। क्या आपके डिवाइसेस में ये रिमूव हुआ है या नहीं, वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। अपने डिवाइस का मॉडल नंबर भी लिख देना कमेंट्स में। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना for more amazing tech videos like this. मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।